आपका नंबर सात है, आपका अंक सात है, तो सात अंक वालों को सफलता के लिए क्या करना चाहिए? जितना संभव हो ध्यान या पूजा उपासना करें। आपको शक्ति कहीं बाहर से नहीं मिलेगी, इस बात को याद रखिए। आपको शक्ति हमेशा अंदर से, आंतरिक तौर से मिलेगी। तो जितना संभव हो ध्यान या पूजा उपासना करना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आपके जीवन में अगर कोई समस्या आती है तो वो तुरंत सॉल्व नहीं होगी, इसलिए समस्याओं के लिए थोड़ा सा पेशेंस बनाए रखें, थोड़ा धैर्य बनाए रखें। आपके ऊपर ईश्वर की कृपा है, समस्या का समाधान जरूर होगा। तो अपनी समस्याओं के लिए थोड़ा सा धैर्य अगर आप बनाए रखें तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। आठ अंक के लोगों से और चीजों से बचाव करें, क्योंकि अगर आपकी जिंदगी में आठ अंक शामिल हो गया, देखिए अगर आपके पति या पत्नी आठ अंक के हैं तो आप उन्हें बदल नहीं सकते, उसके लिए कुछ और उपाय सोचा जाएगा। लेकिन आप आठ नंबर के मकान में मत रहिए, आठ नंबर की गाड़ी में मत रहिए, आठ नंबर के लोगों के साथ घुलने मिलने से बचिए, क्योंकि अगर आठ अंक का प्रभाव आपके ऊपर आएगा तो पक्की तौर पर जीवन में एक ऐसा समय आ सकता है जब आप डिप्रेशन के शिकार हो सकते हैं, या आठ अंक वालों से आपको बहुत ज़्यादा धोखा मिल सकता है, बहुत ज़्यादा छल फरेब का सामना करना पड़ सकता है। और सात अंक वालों को मैं बता दूं कि गाढ़े रंगों के प्रयोग से इनको बचना चाहिए। लाइट शेड के कलर जितना आप इस्तेमाल करें, पिंक पहने, लाइट ग्रीन पहने, लाइट ब्लू पहने, वाइट पहने, तो वो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। जितना संभव हो हरे, सफ़ेद और पीले रंग का इस्तेमाल करें, वो भी हल्के हरे रंग का, सफ़ेद रंग का या हल्के पीले रंग का अगर आप प्रयोग करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। सलाह लेकर के एक मून स्टोन या एक ओपल आपको पहनना चाहिए, लेकिन अपने मन से मत पहनिएगा, किसी ज्योतिषी से, किसी दैवज्ञ से सलाह लेकर के एक मूनस्टोन या ओपल अगर आप पहनेंगे तो इससे जो आपकी मानसिक स्थिति है, जो बार-बार ऊपर नीचे होती रहती है, उस मानसिक स्थिति में सुधार जरूर होगा। तो अंक सात अपने आप में बड़ा ताकतवर है और सबसे बड़ी ताकत इसकी यही है कि इसके ऊपर ईश्वर की कृपा जरूर होती है, बशर्ते कि अंक सात वाले अपनी ताकत को पहचानें, ईश्वर के साथ, अपने गुरु के साथ जुड़े रहें। अगर अंक सात वाले ऐसा करते हैं तो निश्चित रूप से वो जीवन में आगे बढ़ जाएंगे।